नमो जिणाणम जिद भवाणम। आज श्रुत पंचमी का पवित्र दिवस है और मुझे जो विचार विशेष रूप से आ रहा है वो ये है कि हमें मूल ग्रंथों पर बहुत ध्यान देना चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण बात जो चित्त में आ रही है वो यही आ रही है कि हमें मूल ग्रंथों पर बहुत जोर देना चाहिए। जैसे मैं उदाहरण देता हूँ, कोई उसको अन्यथा ना ले, कि जैसे मुझे समय सार पढ़ना है तो हम आधुनिक व्याख्या से थोड़े ऊपर उठें और हम जयचंद जी छाबड़ा को पढ़ें, फिर जयचंद जी को भी छोड़ दें, हम तो बनारसी दास तक पहुंचे, बनारसी दास को भी छोड़ दें, अमृत चंद्र और जयसेन को पढ़ें। और मैं तो कहना चाहता हूं कि हमें अमृत चंद्र और जयसेन को भी एक बार छोड़ देना चाहिए, हमें एक बार कुंद कुंद को पढ़ना चाहिए। आज श्रुत पंचमी के दिन हमें मूल गंगोत्री तक पहुंचने की कोशिश जरूर करनी चाहिए। मूल ग्रंथों की रक्षा का बहुत बड़ा संकट दिखाई दे रहा है और भविष्य में इसके, मेरे पास में अभी प्रोफेसर है छोटा सा, उस जैसे आज ब्राह्मी लिपि के प्रदेश में दस पांच रह गए हैं, ऐसे ही ऐसा समय आ जाएगा कि लोग प्राकृत को पढ़ने वाले दस पांच पूरे विश्व में बच जाएंगे। प्राकृत केवल दर्शनी और प्रदर्शनी की वस्तु रह जाएगी। हमें मूल तक पहुंचना चाहिए। एक हजारी लाल काका हुए हैं, उन्होंने एक कविता लिखी है, कभी नहीं सोचा था हमने ऐसे दिन आएंगे, अनुवादों के अभिनंदन और मूल धूल खाएंगे। मुझे ये दो पंक्तियां बहुत पसंद है। कभी नहीं सोचा था हमने ऐसे दिन आएंगे, अनुवादों के अभिनंदन और मूल धूल खाएंगे। हमें सबसे बहुत पवित्र मन से, बहुत हार्दिक भावना से, बिना किसी की निंदा आलोचना किए, सबकी उपयोगिता स्वीकार करते हुए आधुनिक व्याख्याओं की भी उपयोगिता है, आधुनिक अनुवाद, पद्यानुवाद सभी अपनी अपनी जगह महत्वपूर्ण है, मैं किसी की काट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मूल की हमारे शास्त्री आचार्य तक के विद्यार्थी हिंदी पद्यानुवाद बोलते, मूल गाथा नहीं बोलते हैं, उनको मंगलाचरण करने को बोलते हैं तो वे हिंदी में मंगलाचरण करते हैं। हमारा आगम कैसे सुरक्षित रहेगा, हमारी कैसी pravachan भक्ति है, हमारी कैसी श्रुत भक्ति है, यदि हम प्राकृत भाषा को महत्व नहीं दे सके तो ये बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। कभी भी किसी देश की, समाज की, संप्रदाय की संस्कृति नष्ट होती है तो पहला प्रहार उसकी भाषा पर होता है, और वो भाषा यदि उसकी भाषा प्रभावित हो गई, भाषा नष्ट हो गई, तो सने सने वो संस्कृति नष्ट हो जाएगी। इस बात के मेरे पास हजारों ऐतिहासिक प्रमाण और उद्धरण मौजूद है। बड़े बड़े समाज शास्त्रियों ने ये कहा है कि अपने देश की भाषा नष्ट मत होने देना। हमारे देखो दूसरे लोग हैं, आज भी हमें दूसरे संप्रदायों से, मेरी कॉलोनी में गुरुद्वारा बहुत है और सिख लोग बहुत है, वो सब पूरे हमारी कॉलोनी में पोस्टर लगाते हैं तो गुरुमुखी में लगाते हैं, लिपि तक भी और भाषा भी वही चलती है। गुरु पूरब दी लख लख बधाइयां, और गुरु पूरब, तो हम क्यों नहीं हम जयदु जिनिंदो बोल सकते? हमें हमारी भाषा पर गर्व होना चाहिए। हमारे बच्चों को हम पैदा होते ही कान में नमोकार मंत्र सुनाते हैं। हमारे पूर्वजों ने प्राकृत भाषा, प्राकृत भाषा बचेगी तो हम बचेंगे, हमारा धर्म बचेगा, हमारा आगम बचेगा। श्रुत की रक्षा करनी है तो प्राकृत भाषा की रक्षा करो, मूल तक जाओ, मूल से पढ़ो। अनुवाद को और उत्तर को पढ़ते हुए पढ़ना पड़े तो मजबूरी समझो, थोड़ा सा लज्जित समझो। मूल ग्रंथ को पढ़ने में गर्व और हर्ष होना चाहिए, उत्तर ग्रंथों को पढ़ने में हमें कहीं न कहीं थोड़ा खेद रहना चाहिए, ऐसी मेरी भावना है। पर किसी को कुछ बुरा लगा हो तो क्षमा करना। श्रुत पंचमी के दिन मैं तो मूल ग्रंथ ये बहन जी मूल ग्रंथ पढ़ा रही हैं, मैं बहुत प्रसन्न होता हूँ। और सब लोग जो मूल ग्रंथ कोई भी पढ़ाए, मैं उसके चरणों में बैठ के पढ़ने तैयार होता हूँ। ये वाणी जिनेंद्र भगवान की वाणी है, हमारी माँ की वाणी है, हमारी मातृभाषा है। ये मुझे कोई सुनाए ना तो कम समझ में आता हो तब भी आनंद आता है। और आपको क्या बताऊं, एक बार यदि प्राकृत आ जाएगी, मैं पूरा समय सात डेढ़ घंटे में पढ़ लेता हूँ। मैं ग्रंथों को डेढ़ डेढ़ दो दो घंटे में पढ़ लेता हूँ। प्राकृत सीखी जा सकती है, सरल है, कठिन नहीं है। सब लोग प्राकृत भाषा सीखें और जितना ज्यादा मूल तक पहुंच सके उतना मूल तक पहुंचे, तभी हम श्रुत पंचमी को सही से मना पाएंगे। ऐसा मेरा सभी से पवित्र निवेदन है। जयदु सुध देवता, जयदु सुत देवता, जयदु सुध देवता।
दीदी जी को अनम्यूट कीजिएगा।